हेलो गाइस, तो हम बात करने वाले हैं क्वार्टर वन एफ वाई ट्वेंटी थ्री का TATA STEEL LONG PRODUCT करके ये कंपनी का रिजल्ट आता हुआ नजर आ रहा है, जो टाटा ग्रुप के अंडर में आती है। कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं और कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट वो डिस्कस करेंगे। वीडियो को जरूर से अंत तक देखते रहना। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। TATA STEEL LONG PRODUCT की बात करें, इस कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी की सारी रिजल्ट के अंदर अमाउंट्स यहाँ पर करोड़ में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे, 2022 के अंदर कैसा परफॉर्मेंस रहा है वो भी देखेंगे। कंपनी ने यहाँ पर से सबसे पहले शुरुआत करते हैं इनकम के साथ। कंपनी ने यहाँ पर से revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी ने टोटल यहाँ पर two thousand one hundred fifty four point seventy nine rupees के आस, नाइन करोड़ रुपीज़ के आसपास का कंपनी ने यहाँ पर से इनकम जनरेट किया है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी का जो इनकम है वो लगातार ग्रो कर रहा है। एक समय पर कंपनी 1700 करोड़ रुपीस के आसपास का इनकम जनरेट करती थी, अभी 2100 करोड़ रुपीस से ऊपर का कंपनी इनकम जनरेट करने लगी है। यहाँ पर हम बात करें 2022 के अंदर टोटल इस कंपनी का इनकम six thousand nine hundred thirty nine point one four million crore rupees का देखने को मिल जाता है। इस कंपनी के ऊपर ज़रूर से फोकस रखना है। एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर इनका मेजोरिटी एक्सपेंस आता है, बाकी एम्प्लॉय कॉस्ट, फाइनेंस कॉस्ट के अंदर इनका एक्सपेंस होता है। टोटल एक्सपेंस की बात करें तो कंपनी ने यहाँ पर से two thousand four hundred, sixteen, sorry, two thousand four hundred eighty nine point fifty eight crore rupees का एक्सपेंस जनरेट किया है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर इस कंपनी के एक्सपेंस बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। 2022 के अंदर पूरे साल में कंपनी ने six thousand, fifty three point sixty two crore rupees का कंपनी ने यहाँ पर एक्सपेंस जनरेट किया है। यहाँ पर बात कर लेते हैं, कंपनी यहाँ पर मेन जो इनकम तो बड़ी बढ़ा रही है, वह प्रॉफिटेबल है कि नहीं, कंपनी प्रॉफिट कैसे जनरेट कर पा रही है वो देखना जरूरी है। तो कंपनी का यहाँ पर से प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट आप लोग देखोगे तो कंपनी ने इस क्वार्टर के अंदर लॉस जनरेट किया है। कंपनी यहाँ पर से three hundred thirty one point zero one crore rupees का आप लोगों को लॉस करती हुई नजर आ जाएगी। और ये जो यहाँ पर से लॉस है इसके पीछे का सबसे पहला और बड़ा कारण यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो यहाँ पर से गवर्नमेंट ने एक्सपोर्ट ड्यूटी के ऊपर 15% का, आ, जो टैक्स लगाया है, एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाई है, इसी की वजह से कंपनी को दिक्कत हो रही है प्रॉफिट्स कमाने में। देखते आने वाले समय में गवर्नमेंट ये एक्सपोर्ट ड्यूटी को कब तक हटा देती है, जब तक नहीं हटाएगी तब तक ये कंपनी के रिजल्ट्स के ऊपर ऐसा ही इंपैक्ट आएगा। बाकी कंपनी का रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा खराब होता हुआ नजर आ रहा है। 2022 के अंदर पूरे साल में इस कंपनी ने यहाँ पर six hundred twenty nine point, eight seven crore rupees का कंपनी ने यहाँ पर नेट प्रॉफिट जनरेट किया है। यहाँ पर हम बात करें कंपनी के ईपीएस की, अर्निंग पर शेयर भी माइनस में जा चुका है, माइ-, माइनस में यहाँ पर से 73.41 का रुपीस का यहाँ पर हो चुका है, जो यहाँ पर एक समय पहले पिछले क्वार्टर के अंदर यही चीज़ पॉजिटिव, पॉजिटिव थी, ठीक है। तो ये कंपनी का जो खराब परफॉर्मेंस है देखते आने वाले समय में कब तक जारी रहता है। बाकी TATA STEEL LONG बहुत ही खराब परफॉर्मेंस करता हुआ नजर आ रहा है। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो रुपीज़ का देखने को मिल जाता है और आने वाले समय में हो सकता है कि अर्निंग पर शेयर यहाँ पर से और भी गिरे, तो वो इस कंपनी के ऊपर ज़रूर से फोकस रखना। बाकी यार इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड हो तो मेरा तो भाई यही रिकमेंडेशन है कि यार दूर रहो, ऐसे कमोडिटी साइकिल से जुड़ी हुई कंपनियों से दूर रहो, क्योंकि यार उन कंपनियों के अंदर है ना एक तो यहाँ पर से तेज़ी यहाँ पर कुछ ज़्यादा बनती नहीं है और शॉर्ट टर्म में आप लोगों को पैसा कमाना है ना तो नीचे के लेवल्स के ऊपर खरीदो, ऊपर बेच दो और निकल जाओ, ठीक है, ऐसे आप लोग कर सकते हो। बाकी यार लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करने के लिए मेरी तो बिल्कुल भी राय नहीं है। बाकी आपका ओपिनियन मेरे को ज़रूर से बताओ कमेंट सेक्शन में। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय। इस कंपनी के रिटर्न आप लोग यहाँ पर स्टार देखोगे टोटल यहाँ पर रिजल्ट को, तो यहाँ पर पाँच में से जीरो स्टार मिलेंगे इस कंपनी को। बहुत ही खराब परफॉर्मेंस कंपनी का आता हुआ नजर आ रहा है। तो बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.